Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis. आज का डेट है 19 नवंबर 2021। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं वो है HDFC AMC। क्या ये राइट टाइम है एंटर करने का? NAM INDIA के ऊपर बात करेंगे, जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ प्रॉफिट बुकिंग क्यों ज़रूरी है। साथ में बात करेंगे UTI AMC में, जहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि इसे बाई करना चाहिए या अपना पोजीशन सेल करना चाहिए। तो वीडियो ज़रूर पूरा देखिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलता है जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करता है। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी है कि मैं यहां पे हर Friday, Saturday, Sundays monthly preview बनाता हूं। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, अगर वो इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो उनको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। और मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कितने काम करते हैं इसके लिए आप मेरे मंथली प्रीव्यूज़ के कोई भी दस वीडियो निकाल के चेक कर सकते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं, यहाँ पर भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए तीनों लिंक पे ज़रूर देखिए, जहां पिछले मैंने इन्हीं तीनों शेयर्स के ऊपर मैंने मंथली प्रीव्यू किया था। बात करेंगे HDFC AMC के बारे में, HDFC AMC company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। HDFC AMC का जो भी मेरा वीडियोस रेगुलरली देख रहा है वो डेफिनेटली प्रॉफिट में है। बस इसी बार इसमें बहुत अच्छा खासा करेक्शन हो गया, वरना 2400 पे मैंने इसको सजेशन दिया था, 2600, 2800, 2700 पे भी, इवन 2700 से 3000, 2800 से 3000, 2800 से 3200। फाइनली दिस टाइम ऑल्सो अगर आप देखेंगे मैंने इसको सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे रखा था और इसने सपोर्ट नहीं लिया, वही पॉइंट को 3200 को उसने रेजिस्टेंस लिया और वापस नीचे आ गया। और क्यों आया, आप अगर डेफिनेटली एफ आई एस की सेल डेटा देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि HDFC AMC नीचे आने का सिर्फ वो एक सबसे बड़ा मेजर रीज़न है। अब बात करेंगे HDFC AMC का। मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 16 अक्टूबर 2021 को, जब इसकी क्लोजिंग थी 2950.15। सपोर्ट वन 2800 था, support two two three thousand, support three three thousand two hundred, resistance one भी था 3200, रेजिस्टेंस टू 3400 और रेजिस्टेंस थ्री था 3600। HDFC AMC आज के डेट पे अगर आप देखेंगे 19 नवंबर 2021 को इसकी जो क्लोजिंग है 2601.40, support one 2500, sorry 400, support two 2500, support three 2600, Resistance one two thousand seven hundred, resistance two two thousand eight hundred and resistance three है टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं ये two thousand nine hundred seventy nine rupees है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है two thousand five hundred eighty nine rupees ninety पैसे। बट मैं फिर से बोलूँगा कि कंपनी शेयर वाइज मैंने हमेशा बोला है कि फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है। अगर आप लॉस में हैं तो भी आप होल्ड कर सकते हैं और जो लोग अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं डेफिनेटली और करेक्शन अगर आए इस पर आप बाई कर सकते हैं, या अभी भी अगर आप बाई करेंगे तो भी आप प्रॉफिट में रहने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ HDFC AMC के बारे में आप इस चीज़ को क्लियर है। बात करेंगे NAM INDIA की। NAM INDIA कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। NAM INDIA जब 300 के लेवल पे था तब भी मैंने आप लोगों को इसमें बाइंग का सजेशन दिया था। 400, 450, 475 तक गया। अब देखिए NAM INDIA का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 16 अक्टूबर 2021 जब इसकी क्लोजिंग थी 449.10। बट आप ध्यान ये भी रखना कि 450 का लेवल पे भी मैंने इसको रेजिस्टेंस वन दिया था, यानी कि अगर आप नए थे, नए पे इन्वेस्ट करना चाहते थे तो मैंने आपको ये क्लियर कर दिया था कि भाई ये रेजिस्टेंस लेवल पे है। बात करेंगे NAM INDIA का, जब मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 16 अक्टूबर 2021 तब इसकी क्लोजिंग थी 449.10, support one three seventy five, support two four hundred, support three four twenty five, resistance one four fifty, resistance two four seventy five और रेजिस्टेंस थ्री है फाइव हंड्रेड था। NAM INDIA आज के डेट पे 19 नवंबर 2021 को इसकी जो क्लोजिंग है 403.35, 350 का पहला सपोर्ट, 375 दूसरा सपोर्ट, 400 तीसरा सपोर्ट, रेजिस्टेंस 1 425, रेजिस्टेंस 2 450 और रेजिस्टेंस 3 है 475। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं ये 476.45 है जो कि है ऑलमोस्ट रेजिस्टेंस 2 के पास, और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है अगर आप देखेंगे 400.95 जो है ऑलमोस्ट सपोर्ट 2 के पास पिछले महीने के हिसाब से जो मैंने आपको डेटा दिया था, एनालिसिस दिया था। इसके लिए मैं बोलता हूँ सपोर्ट और रेजिस्टेंस का हमेशा ख्याल रखिए, आप डेफिनेटली प्रॉफिट में रहने वाले हैं। बात करेंगे UTI AMC की। UTI AMC company क्या करती है ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको मैंने पहले भी बताया हुआ है। UTI AMC का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 16 अक्टूबर 2021 को जब इसकी क्लोजिंग थी 1102.70, सपोर्ट वन दिया था 900, सपोर्ट टू 1000, सपोर्ट थ्री 1100, रेजिस्टेंस वन 1200, रेजिस्टेंस टू 1300 और रेजिस्टेंस थ्री था 1400। UTI AMC पे आज के डेट पर अगर आप देखेंगे 19 नवंबर 2021 को इसकी जो क्लोजिंग है 1038.90 है, सपोर्ट वन 800, सपोर्ट टू 900, support three 1000, resistance one 1100, resistance two 1200 and resistance three है 1300। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 1165.85 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 1005.10, जो कि मैंने पिछले महीने आपको एनालिसिस में 1000 का सपोर्ट टू दिया था।
इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस का ख्याल रखिए। अगर आप शेयर मार्केट में डिसिप्लिन मेंटेन करेंगे तो आपको प्रॉफिट होने से कोई रोक नहीं सकता, और आपने डिसिप्लिन तोड़ा तो आपको लॉस होने से फिर कोई बचा नहीं सकता। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। Thank you so much, have a nice day.